नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel knowledge of stock market में। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ा, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक पावरफुल intraday strategy की, जो कि साइड वेज मार्केट में भी आपको पैसा बना के देगी। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस सब्सक्राइब के बटन को ज़रूर दबाइए और bell Icon को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हम आ गए हैं अपने nifty फिफ्टी के चार्ट पर, तो सबसे पहले मैं इस स्ट्रेटजी के आपको रूल समझा देता हूँ। आपको ये स्ट्रेटजी तब अप्लाई करनी है जब मार्केट साइडवेज चल रहा हो। साइडवेज लाइक किस टाइप पर चल रहा हो मैं आपको बताता हूँ। अगर मार्केट जैसे नौ पंद्रह की कैंडल ओपन हुई और ये कैंडल ओपन हुई, तीन चार कैंडल यहाँ पर मार्केट ने रेजिस्टेंस ले लिया, फिर वहीं से दोबारा से नीचे गिर गया, यहाँ पे कहीं सपोर्ट ले लिया, फिर ऊपर गया, यहाँ पे फिर रेजिस्टेंस ले लिया, फिर ऊपर गया, यहाँ नीचे आया, सपोर्ट ले लिया, फिर रेजिस्टेंस ले लिया, इस तरीके से मार्केट साइडवेज बन जाता है। तो आपको क्या करना है सिंपल सा, जब भी ऐसी कोई आपको कंडीशन दिखती है, क्योंकि शुरुआत के ये स्ट्रेटजी आपको पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे अप्लाई करनी है, राइट। तो जब भी शुरुआत की दस पाँच दस कैंडल आपको एक डिमांड और एक सप्लाई जोन आपको बता देंगे। तो अब डिमांड और सप्लाई जोन क्या है, क्योंकि स्ट्रेटजी का नाम demand and supply zone strategy है। तो डिमांड जोन वो जहाँ पर मार्केट में बाय बायर्स आ रहे हैं। डिमांड क्या होती है, मतलब अगर आपको किसी चीज़ की डिमांड है तो आप बाय करोगे ना, तो इसलिए उसको डिमांड जोन। तो जैसे कि ये एरिया, इसका स्टार्टिंग यहाँ से मार्केट ऊपर गया ना, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको एक लाइन, मतलब यहाँ तक आप लाइन खींच लोगे। आपके पास कैंडल्स तो सिर्फ यहीं तक की अवेलेबल्स हैं, बट लाइन आप पूरे दिन की खींच लोगे कि अब शायद यहाँ पर ये डिमांड एरिया बन चुका है। सप्लाई एरिया जहाँ से बिकवाली होती है, ठीक है, यहाँ से स्टॉक नीचे गिरता है, तो यहाँ पर आप एक लाइन खींच लोगे कि यहाँ से स्टॉक नीचे गिरने लग गया। तो आपका ये वाला एरिया बन गया है, ये वाला सप्लाई जोन, और आपका ये वाला एरिया बन गया है सप्लाई जोन, और आपका ये वाला एरिया बन गया है डिमांड जोन। I hope आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। आपका ये एरिया सप्लाई जोन, ये डिमांड जोन। क्यों? क्योंकि यहाँ पर डिमांड बढ़ रही है, बायर्स आ रहे हैं, और यहाँ सप्लाई हो रही है, सेलर्स आ रहे हैं। नौ पंद्रह पे कैंडल खुलती है, तीन चार कैंडल के बाद आपको आपका अगर मार्केट साइडवेज रहने वाला है तो पाँच तीन चार कैंडल या पाँच छः कैंडल के बाद वो वहाँ से रिवर्स लेगा, एक सप्लाई जोन बनाएगा, फिर दोबारा यहाँ से एक डिमांड जोन बनाएगा जहाँ पर उसका लास्ट लो था, ठीक है। तो ये स्ट्रेटजी इस तरीके से काम करने वाली है। आप समझ रहे होंगे साइडवेज मार्केट में काम करने वाली है। सप्लाई जोन आपको इस तरीके से मार्क करना है, डिमांड जोन आपको इस तरीके से मार्क करना है, और टाइम फ्रेम आपको पाँच मिनट रखना है, चाहे आप इंडेक्स में कर रहे हो, किसी स्टॉक में कर रहे हो, या फिर किसी भी ऑप्शंस में। तो आपको इस तरीके से मार्क करना है। तो अब चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं यहाँ पे सारी ड्राइंग क्लियर कर देता हूँ। अब हम समझते हैं लाइव ऑन चार्ट की स्ट्रेटेजी कैसे काम करती है। अब जैसे कि ये मार्केट आप देख सकते हो, ये अप साइड एक ट्रेंडिंग मार्केट है, अप साइड की ओर मोमेंटम चल रहा है इसका, तो यहाँ पर स्ट्रेटेजी काम नहीं करेगी। उसके बाद ये स्ट्रेटेजी यहाँ पर भी देखो मार्केट का डाउन साइड मोमेंटम चल रहा है, ट्रेंडिंग मार्केट में ये स्ट्रेटेजी बिल्कुल काम नहीं करेगी, ठीक है। ये मार्केट स्ट्रेटेजी काम करेगी सिर्फ साइड वेज मार्केट में, और साइड वेज मार्केट आपको देखना होगा। जैसे कि अब देखो आप एक दिसंबर को मार्केट खुला और पूरा चौदह पंद्रह तक, मतलब कि ये यहाँ पर पूरा दो तारीख की जो ये आप पंद्रह पच्चीस कैंडल देखो साइड वेज रहा। अब आप यहाँ पे क्या देखोगे, एक दो तीन चार, चार कैंडल के बाद एक रेड कैंडल बनी जो कि रिवर्सल दे रही है। तो आप यहाँ पे ये आपके पास बाहर बाद वाली सारी कैंडल नहीं मिलेंगी, सिर्फ इतनी रहेगी, ठीक है। इतनी कैंडल मिली आपको, मान लो इस पॉइंट तक कैंडल मिली, ये बाहर की कैंडल नहीं है। तो आप यहाँ पे क्या करोगे, आप यहाँ पर एक सप्लाई जोन क्रिएट करोगे, राइट। ये आपने लंबी लाइन यहाँ तक खींच देना है डे एंड तक। आपको ये सब कैंडल नहीं दिख रही, पर आपको ये सप्लाई जोन मान लेना है। यहाँ पर आपका ये हो गया, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ सप्लाई जोन, ठीक है, ये आपका हो गया सप्लाई जोन। ध्यान से समझिएगा दोस्तों। और उसके बाद आपने देखा यहाँ से सप्लाई ली, उसने नीचे आया और सेम इसी पोजीशन पे आप देखोगे कि जहाँ से मार्केट उठा था उसी पोजीशन पे उसने दोबारा से एक बुलिश इनगल्फिंग पैटर्न बनाया है। तो आप प्रिडिक्ट कर सकते हो, एक एनालाइज कर सकते हो कि यहाँ से डिमांड बढ़ रही है, मार्केट अब यहाँ से फिर से ऊपर जा सकता है। तो आपने क्या बनाया यहाँ पर एक डिमांड जोन, जिसको आप बोलोगे डिमांड जोन, राइट। ये आपका सप्लाई जोन फाइंड हो गया, ये आपका डिमांड जोन फाइंड हो गया। जहाँ से आप मार्केट रेजिस्टेंस हो वो आपका सप्लाई जोन कहलाता है, जहाँ से मार्केट सपोर्ट ले वो आपका डिमांड जोन कहलाता है। अब आपने क्या देखा, सेम उसी सप्लाई जोन पे दोबारा से एक बेरिश हरामी टाइप का पैटर्न बन रहा है। कैंडलस्टिक पैटर्न आपको अगर पता होगा तो ये एक बेरिश हरामी पैटर्न बन रहा है, ठीक है। एक बड़ी फुल मारा वो जो ग्रीन कैंडल है, उसके बाद एक उसके अंदर की मारा वो जो रेड कैंडल है जो कि बेरिश का पैटर्न देती है। तो आप देखोगे बेरिश पैटर्न बना, उसके बाद मार्केट थोड़ा सा कंसोलिडेट हुआ। आपने इस कैंडल के बाद ट्रेड ली और इसके हायर पे तीन चार पॉइंट अपना ऊपर nifty बैंक nifty में करो, दस बीस पॉइंट ऊपर स्टॉप लॉस रखो, और किसी स्टॉक में कर रहे हो तो चार पाँच रुपये ऊपर स्टॉक स्टॉप लॉस रखो। तो स्टॉप लॉस रख के और आप देखो काफ़ी अच्छा आपको one two three four five six का करीबन टारगेट यहाँ पे मिल सक मिल गया। अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊँ कि कितना आपको टारगेट मिला, शॉर्ट पोजीशन अगर आपने यहाँ पे बनाई तो आप यहाँ पे देखोगे कि इतना स्टॉप लॉस रखने के बाद आपको यहाँ पर कितना अच्छा टारगेट देखने को मिला। फुल टारगेट, आपका पहला टारगेट यही होना चाहिए कि दोबारा से वो अपने डिमांड जोन पर आएगा। तो आई होप आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा टारगेट आपको यहाँ पे इसने दिया। आपका स्टॉप लॉस था ओनली ज़ीरो पॉइंट सिक्सटीन परसेंट का और टारगेट हो गया पूरा ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी वन परसेंट का, मतलब कि सीधे डबल से भी ज़्यादा टारगेट आपका यहाँ पर बुक हो गया।
और दोबारा से जब stock यहाँ पे डिमांड जोन पे आया, राइट, ये stock जब दोबारा से डिमांड जोन पे आया तो आपने देखा फिर से एक बुलिश इनगल्फिंग। सबसे पहले ये एक पिन बार कैंडल जो कि नीचे आके ऊपर चली गई, मतलब कि नीचे से बीयर्स को रिजेक्शन मिल गया है, अब ये बायर्स यहाँ फिर से आ गए। उसके बाद कंफर्मेशन कैंडल क्या मिलती है आपको, एक फुल माराबुजू कैंडल। दोबारा से डिमांड जोन पे stock की डिमांड बढ़ी और मार्केट ने फिर से अप मूव में सप्लाई जोन तक गया। अब आप देखेंगे कि नौ पंद्रह, नौ पंद्रह पच्चीस कैंडल तक आपका प्रॉफिट यहाँ पे दे दिया। नौ पच्चीस की कैंडल आई, उसने ब्रेकआउट दिया और मार्केट ट्रेंडी फेस में अप साइड में हो गया, जहाँ पर ये स्ट्रेटेजी काम नहीं करेगी। ट्रेंडी फेस में स्ट्रेटेजी काम नहीं करेगी, स्ट्रेटेजी सिर्फ साइडवेज मार्केट में जहाँ पर सप्लाई और डिमांड जोन क्रिएट हो रहा है सिर्फ वहीं पर काम करेगी और कहीं स्ट्रेटेजी काम नहीं करेगी। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि आपको सप्लाई जोन कैसे मार्क करना है, डिमांड जोन कैसे मार्क करना है। शुरुआत नौ पंद्रह मार्केट खुलते ही तीन चार कैंडल को आप देख लो, अगर वो रिजेक्शन लेता है या फिर डिमांड बढ़ती है तो वहाँ पर अपने सप्लाई और डिमांड जोन मार्क करके आप इस तरीके से अच्छा खासा ट्रेड कर सकते हो और अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हो। आपको साथ साथ कैंडल स्टिक का भी नॉलेज होना चाहिए। अगर आपको ये नॉलेज नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैंडल स्टिक पैटर्न का लिंक मिल जाएगा आपको, आप वहाँ पर जाके वीडियो देख सकते हैं। नहीं तो आप मेरे वीडियोस पे जाके यहाँ पर शॉर्ट बाई में करोगे, मोस्ट पॉपुलर करोगे तो आपको यहाँ पर कैंडल स्टिक का एक वीडियो दिखेगा जहाँ पे आप देख सकते हैं कैंडल स्टिक क्या है, किस तरीके से काम कर सकता है। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अगर हम इसको किसी stock में अप्लाई करके देख लें, जैसे कि हमारे पास ढेर सारे stock हैं, टाटा मोटर्स का stock हम ले लेते हैं। अब हम इस stock में अप्लाई करते हैं इस स्ट्रेटजी को। पहले हमको सीधी सी बात है कि जब लाइव मार्केट हो आपको साइडवेज मार्केट ढूंढना पड़ेगा। अब आप यहाँ पर देखोगे कि ये नौ पंद्रह की कैंडल ओपन हुई, ठीक है, यहाँ से फिर से रिजेक्शन, रिजेक्शन लेना स्टार्ट कर दिया। तो आपने यहाँ पे क्या मार्क किया कि हो सकता है यहाँ पर एक सप्लाई जोन क्रिएट हो रहा हो, राइट, इस एरिए पे कि मार्केट यहाँ से रिजेक्शन लिया, उसके बाद नीचे यहाँ तक गया और फिर यहाँ पर उसने एक डिमांड जोन क्रिएट किया, यहाँ से अपसाइड की ओर मोमेंटम बनाने लग गया। दो कैंडल बनाई तो अपसाइड ऊपर की ओर जाए। आपने यहाँ पे क्या मार्क किया कि एक यहाँ पर डिमांड जोन आ चुका है मार्केट का, ठीक है, इस कहीं एरिए पे। अब आपने क्या देखा कि दोबारा से जब उस पोजीशन पे गया, यहाँ पे रिजेक्शन लिया, थोड़ा प्रॉफिट दिया, बट दोबारा से स्टॉप लॉस हिट कर दिया, या फिर यहाँ पे आप ट्रेड लेते हो तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुक किया, दोबारा चला गया। अब जब इसके ऊपर चला जाए तो कुछ नहीं करना है आपको, नीचे आए तो ही आपको, जैसे मैंने बोला था कि मान लो आपको देखो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन मिला इस कैंडल पे, ग्यारह तीस की कैंडल पे, इसकी बिग कितनी है चार सौ चौरासी। मैंने आपको क्या बोला, चार पाँच पॉइंट हमेशा ऊपर स्टॉप लॉस आपको रखना है। तो चार सौ चौरासी चल रहा था, आपको चार सौ चौरासी पॉइंट सत्तर, मतलब एक या दो रुपये इसके ऊपर स्टॉप लॉस आपने अगर रखा भी होता है इस पर ट्रेड लेने का, तो स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, दोबारा से नीचे आया, आपको प्रॉफिट दे के गया यहाँ पे। तो ये होता है प्रॉफिट फ़ायदा हमारा, ये हमारे सप्लाई जोन का, C U double P L Y supply zone, और ये हमारा डिमांड जोन।
तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा मैं कहना क्या चाहता हूँ, स्ट्रेटेजी काम कैसे करती है। स्ट्रेटेजी रूल समझ लो, सिर्फ साइडवेज मार्केट में काम करेगी, सप्लाई और डिमांड जोन आइडेंटिफाई करने के बाद ही काम करेगी और कैंडल स्टिक पैटर्न का नॉलेज हो तो ही काम करेगी। जैसे कि आप यहाँ पर देखोगे ये यहाँ से नीचे से रिजेक्शन मिल रहा है, ऊपर गया, फिर देर दूसरी फुल मारा वो जो कैंडल बनाई और उसके बाद अपसाइड चला गया। तो सप्लाई और डिमांड जोन आपको मार्क करना आ गया साइडवेज मार्केट में, तो आप अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं ऑप्शन बाइंग की तरफ जाके। तो आई होप आपको स्ट्रेटेजी पसंद आई होगी। इसको, इसको आप बैक टेस्टिंग करें, उसके बाद लाइव मार्केट में विदाउट ट्रेड लिए ट्राई करें, फिर छोटे अमाउंट के साथ ट्राई करें और फिर हमें बताएं कि प्रॉफिट हो रहा है कि नहीं हो। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आपको स्ट्रेटेजी कैसी लगी, प्रॉफिट बन रहा है कि नहीं बन रहा है। और वीडियो अच्छा लगा उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसा लगा और किस टॉपिक में वीडियो बनाना चाहिए। और हमारे channel knowledge of stock market को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आप लोग में से कई व्यूअर्स जो आते हैं विदाउट सब्सक्राइब के चले आते हैं, अधिकतर eighty percent viewers without subscribe हैं। तो प्लीज़ यार एक सब्सक्राइब तो बनता है, इतनी मेहनत से वीडियो बनता है, तो एक सब्सक्राइब आपका देना बनता है। सब्सक्राइब देने में कोई आपका चार्ज नहीं लग रहा है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।